कोई भी सरकारी योजना हो, अगर आप उससे पैसा लेना चाहते हैं तो आपका खाता जो है NPCI से लिंक होना चाहिए। तो आप ऐसे में कहेंगे भाई साहब मेरे पास तो चार अकाउंट है, तो किसमें मेरा पैसा आएगा? जो सरकार की तरफ से मिलने वाला लाभ जो होता है, योजना से मिलने वाला लाभ जो पैसा होता है, किस बैंक में आएगा? तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपका दो अकाउंट है या फिर एक अकाउंट है या फिर चार अकाउंट है, तो आपका किस में पैसा आएगा? तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है UIDAI। तो आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे, UIDAI का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो देखिए यहाँ पे नया इंटरफेस दिया गया, तो आप हिंदी और इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हो। उसके बाद इस पेज को आप ऊपर करेंगे, नहीं तो यहाँ पे देखिए थ्री लाइन एक दिया गया है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए माई आधार वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आधार सर्विस का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आधार लिंकिंग स्टेटस, तो आप यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आधार लिंकिंग NPCI सर्वर, तो आपके NPCI सर्वर से जो है आपका खाता लिंक होना चाहिए। तो चेक करने के लिए आप जो है आधार नंबर वर्चुअल आईडी से भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आधार नंबर यहाँ पे इंटर कर देते हैं, अगर आप आधार नंबर से चेक करना चाहते हैं। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद ये जो सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। आधार नंबर इंटर करने के बाद ये कैप्चा इंटर करने के बाद आप सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर करना है। ओटीपी देने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. तो आपका जो है अकाउंट नंबर NPCI के सर्वर से लिंक है, आधार नंबर लिंक है वो भी आपको दिखाएगा। उसके बाद बैंक लिंकिंग स्टेटस जो है एक्टिव है यानी कि चालू है वो भी दिखाएगा, यानी कि NPCI सर्वर से जो है आपका आधार नंबर और आपका खाता दोनों लिंक है। उसके बाद यहाँ पे बैंक लिंकिंग डेट, जब आपका NPCI सर्वर से खाता लिंक हुआ था तब का डेट यहाँ पे दिखा रहा है, तो आप में अलग-अलग डेट दिखाएगा। उसके बाद देखिए कौन सा बैंक आपके NPCI सर्वर से लिंक है वो भी आपका दिखाएगा। जैसे कि मेरा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो अगर आपका कोई अदर बैंक होगा यहाँ पे वो भी शो करेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका जो है NPCI सर्वर से कौन सा बैंक लिंक है। तो कोई भी सरकारी योजना से लाभ या मिलने वाला पैसा अगर आता है तो आपका इसी बैंक में आएगा, क्योंकि सरकार जो है खाते नंबर से पैसा नहीं भेजती है, डीबीटी के माध्यम से पैसा भेजती है, यानी कि आधार कार्ड के माध्यम से पैसा भेजती है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा बैंक जो है NPCI सर्वर से लिंक है, तो इस तरह से चेक कर सकते हैं। वैसे अगर आपका कौन सा बैंक है नीचे comment करके जरूर बताइए।